फिल्म Tiger 3, जिसका सभी लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, आखिरकार दिवाली के दिन रिलीज हो गई है। और चूंकि यह सलमान खान अभिनीत फिल्म है, इसलिए फिल्म के निर्माता सुपरस्टार की Box Office पकड़ को लेकर बेहद आश्वस्त थे। इससे पता चलता है कि फिल्म के निर्माताओं ने फिल्म को रविवार को रिलीज करने का फैसला क्यों किया। सलमान खान अभिनीत फिल्म के बारे में नवीनतम अपडेट ये है कि यह अब उत्तरी अमेरिका में सबसे बड़ी ओपनर बन गई है। कुछ रिपोर्ट्स के अनुसार ये बताया गया है कि सलमान खान कैटरीना कैफ स्टारर ने 2.25 मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई की है, जबकि इसके शुरुआती दिनों में लगभग 5.5 मिलियन अमेरिकी डॉलर का कलेक्शन होने की उम्मीद है। इसमें फिल्म के प्रीमियर भी शामिल है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड सहित देशों में जो पूर्वी बाजार के अंतर्गत आते हैं। इसी रिपोर्ट में ये बताया गया है कि उत्तरी अमेरिका में फिल्म Tiger 3 का कलेक्शन सुपर प्रभावशाली 1.5 मिलियन डॉलर रहा था। इस आंकड़े का मतलब सिर्फ इतना ही नहीं कि फिल्म अब सलमान खान के लिए सबसे ज़्यादा ओपनिंग डे के तौर पर अपना नाम दर्ज कर चुकी है। इससे पहले यह सलमान खान की फिल्म बजरंगी भाईजान थी, जो 2015 में रिलीज़ हुई थी। बजरंगी भाईजान फिल्म ने पहले दिन के कलेक्शन में लगभग सात सौ चालीस हज़ार यूएस डॉलर की कमाई की थी। जहां तक फिल्म Tiger 3 की बात है तो यह भारतीय बाजारों में उम्मीद के मुताबिक प्रदर्शन कर रही है। फिल्म का क्रेज इतना ज़्यादा है कि दर्शक पहले ही सिनेमाघरों के बाहर फिल्म की सफलता का जश्न मनाने की बात कह चुके हैं। दिवाली के दिन ओपनिंग डे पर मुंबई के गेटी और गैलेक्सी थिएटर में सलमान खान के कई प्रशंसक फिल्म में सलमान खान के ट्रेडमार्क स्कार्फ पहने हुए थे और Tiger 3 के गाने पर डांस करते हुए नजर आए। सलमान खान के अलावा फिल्म में कैटरीना कैफ प्रमुख भूमिका में है और इमरान हाशमी एक महत्वपूर्ण भूमिका में है। इस रिपोर्ट में इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Reporter Ji. धन्यवाद।